तमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का इंट्या न्यूज हर्याणा में मैं हूँ आपके साथ पूर्बाज चले खबरों को देखते हैं फटा फटा फटन दाज जीलो की नगरी उदैपूर में कॉंग्रेस आज जिसे तीन दिन तक चिंतन शिविर का आयूजन कर रही है 15 माई तक चलने वाले इस शिविर में पार्टी के दिगल जुनेता होंगे शामिल राहूल गांधी दिल्ली से ट्वेंड के जरीए उदेपूर पहुंचे इसमें कॉंग्रेस के 430 से प्रतिन धी शामिल होंगे अलग-अलग समूहों में चर्चाओं का दौर चलेगा कॉंग्रेस के तीन दिवसिये चंतन शिविर में हिस्सा लेने पहुंची प्रियंका गांधी जबोग एरपोर्ट पर प्रियंका गांधी का क्या गया स्प्वागत राजसान के मुख्यमंत्री अशुक गहलोत ने कहा कि मैं समझता हूँ कि राहूल गांधी को अध्यक्ष बन जाना चाहिए हर्याना में गर्माया आई-एस अधिकारियों का विवाद फिर सामने आमने सामने आए अशुक खेमका और संजीव वर्मा सीबियाई को मामले की जान चुछ सौपने के लिए लिखा गया लेटर हर्याना वेर हाउसिंग कोर्पोरेशन के मटी संजीव वर्मा ने बर्ष 2010 में खेमका पर विभाग में मटी पत पर रहते हुए दो मैनेजरों की नियुक्ती में अन्यमित्ताय बरतने का आरोप लगाया आईस अशोखेमका ने आर्चाइफ डिपार्टमेंट में वाहन के मिस्यूस की शिकायत के पुराने मामले में संजीव वर्मा के खिलाव दुबारा शिकायत दी है परंतु पंचकुला पुलिस ने उस पर कोई खरवाई नहीं दी जबो कश्मीर के बढ़गाम जिले में गुरुबार को आतंक्यों ने तहसीलदार कार्याले में घुसकर कश्मीरी पंड़त कर्मचारी को गोली मार दी अचानक हुई दफ्तर में फाइरिंग से कर्मचारियों में भगदर मच गई आतंक्यों के फरार होने के बाद अस्पताल पहुँचाया गया जहाँ उन्होंने कुछ देर चले उपचार के बाद दम तोड़ दिया वहीं अब इस घटना के बाद पूरे कश्मीर में उबाल है बटगाम से लेकर श्री नगर तक जमकर प्रदक्शन ही हो रहा है हमले के जमदारी जैश्य संबंधित आतंकी संगठन टी आरफ ने लिए जमो कश्मीर एक बार फिर सो लग रहा है आतंकी अब टार्गेट किलिंग कर रहे हैं आज पुलिस कॉंस्टिबल रियाज एहमत पर आतंकियों ने गोलियों से हमला कर दिया कराची में देज रात हुआ धमाका इतना तेज था कि इसकी आवाज काफी दूर तक लोगों ने सुनी और आसपास खड़ी गाड़ियों गाड़ियां पूरी तरह तबाह हो गई इस बम धमाके में तीन लोगों की मौत हो गई और तेरह लोग हाइल हो गए है सिंद और बरुशस्तान के अलगाब वादी गुटों ने इसकी जिम्मदारी लिए है दिल्ली में अतिक्रमण के खिलाफ MCD की कारवाई जारी आज दिल्ली के रोहिणी इलाके में अवैद नर्माण पर कारवाई की जाएगी तो उसके लिए MDMC ने 400 पुलिस जवानों की मांगी है रोहिणी मेट्रो स्टेशन और समैपुर बादली मेट्रो स्टेशन के बीश पहले अतिक्रमण को हटाया जाएगा और नरेला जोन में अवैद नर्माण के साथ अवैद मीट शॉप्स पर भी कारवाई होगी साथ ही प्रेम नगर करोल बाग जोन बे भी अतिक्रमन हटाये जाएंगे तक्षिनी दिल्ली नगर निगम में खाड़ा कॉलोनी और आसपास के इलाखों में अवैद कब्द परकारवाई होती सुप्रीम कोर्ट पहुंचा ग्यानवापी मामला याचिका में सर्वे पर रोक लगाने की माह याचिका में तुरंत असुनवाई की मंग की गए सर्वे को लेकर वारनसी की डियंआउअर पुलिस कमिशनर के साथ कोट कमिशनर हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष के बीश बैठक हुई जिसमें तह हुआ के शेनिवार से सर्वे का काम शुरू होगा मारे नसी की ग्यानवापी मजज़ित में कोट के आदे उसके बाद कल से सर्वेश शुरू हो सकता है वही मामले में फैसला सुनाने वाले जज़ ने अपनी सुरक्षा की चिंता चता है AIMIM अध्यक्ष अजदुदिन वैसी ने कहा कि जिस तरीके से बाबरी मजज़ित कुछी न गया उस तारीख को दोहराया जा रहा है मैं एक मज़ित को खो चुका हूँ अब दुबारा मज़ित को खोना ही जाता केंद्रिय उर्जय गम प्रिभारी उद्योग राजज्यमंत्रिक रुष्निपाल गुर्जयर शुक्रवार को भारती राश्ट्रे राजमार्ग प्राधिकरन के अधिकारियों के साथ मतुरा रोट का बदरपुर बॉर्डर से यूपी के कोसी बॉर्डर तक दोहरा किया हरेंद्र पाल राड़ा महिंद्र भड़ाना एवं एनच आई के बरिष्ट अधिकारी गड़ मौजूट है इज़रान प्रिष्ट नपाल गूजर ने कहा कि दिल्ली मतुरा नाशनल हाईवे नंबर 19 पर बदरपुर बॉर्डर से लेकर करमन बॉर्डर तक उपर गामी पुलो का निर्माड किया गया ब्रामीडों की परिशानी को ध्यान में रखते हुए कहा गया कि अधिकारियों के साथ निर्क्षन किया गया है और हाईवे पर ओवर ब्रिज, फुट ओवर ब्रिज, अंडर ब्रिज अत्वा कुछ अन्य निर्माड कार करवाने के अब शक्ता है शिक्षा मंतरी कवरपाल गुर्जा ने प्रेसवारता कर कहा कि 15 माई को यमुना नगर में हर्याना प्रगती रैली होगी विकास की कई घोशना इस रैली में आयुजित की गएगी उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी की अलग सुच थी, वीर सावरकर की अलग थी, ये सभी वो बलिदान हैं जिन्होंने देश के लिए बलिदान दिया, वीर सावरकर ने भी देश के लिए बलिदान दिया उन्होंने कहा कि पिहास को शुगर कोटेट नहीं बनाया जा सकता जो हुआ वही पढ़ाया जा रहा है भीच में पितामा ने भी यही ग्यान दिया था कि देश का विभाजल स्विकार नहीं होना चाहिए उन्होंने कहा कि यूपी की तर्श पर हर्याना के मदर्सों में राश्ट्रगान हो रहा है या नहीं साथ ही उन्होंने कहा कि राश्ट्रगान गाने से किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए हर्याना राज्ये महिला एवं बाल विकास मंत्री कमलेश धांडर रतिया पहुंची जहां उनोंने स्थानीय निगाय चुनाव और पंचाइटी चुनावों को लेकर भाशपा कारेकरताओं के साथ ऐह फैञाफी जोरान उन्होंने कारिकरताओं को चुनावों में कमर कसने का आवाहन किया है और कहा कि पार्टी का कारिकरता ही पार्टी की रेड़ की हड़ी होता है सिर्था के शहीद भगत सिंग स्ट्रेटियम में खेलो इंडिया यूद गेम्स के तहट मशाल पहुंची मशाल का स्वागत डीसी ने कारिकरम के बाद मशाल को हरी जंडे दिखा कर जिलाहिसार के लिए रवाना किया इस मौके पर रहागीरी कारिकरम का भी आयुजन किया गया इस मौके पर उपायोगत अज्यसिंग तोमर ने कहा कि युवाओं को अपनी उर्जा का सकरात्मक दुशा में उप्योब करते हुए खेलो में बढ़ चड़ कर धाग लेना चाहिए फरिदाबाद जिले को बहुत जल्द 150 नीले रंकी सिटी बस मिलने वाली है सरकार में इसकी मंजूरी दे दी है और कभी भी ये बस एक फरिदाबाद पहुँचाएंगी फरिदाबाद Metropolitan Development Authority इन बसों का संचालन करेगी और डेड़ सौ बस से शामिल होने के बाद फरिदाबाद में परिवहन की समस्या नजर नहीं आनगी बिवानी में फिजिकली चालेंज डिट क्रुकेट अस्येशन ओफ इंड्रिया द्वारा दव्यांग ट्रॉफिय पैंक बॉल टीट्वेंटी का आयोजन क्या गया है जिसमें सांसर धर्मभी सिंग में बतौर मुख्य अतिती शिर्कत की इस दोरान उन्होंने कहा कि PCC AI द्वारा दिव्यांग खिलाडियों को विश्वस सर पर तहचान मिल रही है इस प्रकार के हुनर से दूसरे लोगों को भी प्रिढ़ना मिली गी अंबाला पुलिस्वारा सुष्मा स्वराज बस स्टैंड पर एक मॉख ड्रिल किया गया जिसमें पुलिस ने किसी पह अप्रियो घटना के वक्त सभी संसाधन इसलिए जुताए गया थ europa अम्बाला शोहर के सुष्मास वराज बस स्टेंट पर लावारिस बैग मिलने से अफरा तफ्री मच गई है पुलिस को इसकी सूचना दी गई जिसके बाद पुलिस टीमें अम्बाला शोहर के बस स्टेंट पहुंचे मौके पर बंस प्वाइट, स्नीफर डॉक, फायर ब्रिगेट और आईडी, डिफ्यूज जैसे संसान जुटाए गया लावारिस बैग को पुलिस पीसियार में खाली जिगह ले जाया गया और बस स्टेंट को चारों तरफ से सील कर दिया गया सोना के गाउं दमदमा में अंशन पर बैठे चात्र चात्राओं की हालत लगतार बिगड़ रहे हैं लेकिन अंशन के तेरा दिन भी चात्र मजबूती से अंशन पर ड़ते हुआ है चात्र में प्रशासन और सरकार के प्रतिभारी रोश है ग्रामीरों का कहना है कि अगर सरकार और प्रशासन उनकी बात नहीं सुनता तो अब ये आंदोलन एक बड़ा रूप लेगा पोरलेंड पर हांस पूर रोट पर कट बंद करने पर लोगों में रोश बढ़ गया है लोगों ने कहा कि कट बंद करना है तो पहले यहां अंडर पास बनाना होगा रिवाडी के सरकुलर रोट पर 45 लाग की लागत से बने डंपिंग स्टेशन का उधगाटन अगर परिशद की चेयर परसन पूरम यादव ने रिपन काट कर दिया इस जोरान उन्होंने कहा कि पहले यहां खुले में कच्रा डाला जाता था और आसपास के लोग यहां फैल रही गंदगी से परिशान थे लेकिन अब ये कच्रा इसी डंपिंग स्टेशन में ही सीमित रहेगा सोना कस्वे में प्रशासन ने फुटपाथ की अतिक्रमन मुफ्त करने के लिए रहेडी संचालकों के लिए स्थान निर्धारित कर दिया है रहेडिया अब अनाजवंडी में बगल में बनी टीम शेट में लगाई चास पिंगी सोना स्टेशन में बताया कि रहेडी संचालकों को मार्केट कमिटी विभाग द्वारा निर्धेशित नियमों का पालन करना होगा ऐसा होने से अस्पताल मार्क पर यादया सुदम और फुटपाथ पर चलना भ्यासा होगा रत्या में बिजली की समस्या को लेकर किसान मजजूर संगठन की सदस बिजली घर में पहुंचे लोगों में भारी रोश्टा जोरान लोगों ने स्टीओ को एक ग्यापन भी सौपा और जल से जल समस्या के समधान की मांग की है कनीना उपमंजल की गाउं बेवल में पेजल की किलत को लेकर ग्रामीडो ने सडक पर उतर कर धरनाँ प्रदॉक्षन किया ग्रामीडो ने कनीना नारनौल सडक मार पर गाउं की बस-स्टेंट पर लगभग एक घंटे तन चाम लगाया जाम की सूचना मिलने पर कनीना थाना प्रभारी ब्रह्म प्रकाश पुलिस की पूरी टीम के साथ मौके पर पहुचे और ग्रामीरों को समझा बुजा कर जाम खुलवाया विवारी में पांसो करोड की साढ़े चालीस एकड़ जमीन में हपलेबाजी में वकील ने राजस्प और पुलिस प्रशासन पर आरुप लगाया जिला कश्ट निवारन समीती की बैठक में शिकायत रखी थी जोसमें टीसे ने संबंदित अधिकारियों को तलब किया गूला थाना शेत्र के गाउं खरका से 42 करोड रुपे से ज़्यादा कीमत की 6 किलो हिरोईन मिलने के गाज एसे चो रमेश चंद पर गिरे हिरोईन मिलने के अगले ही दिन स्पी मक्सूद एहमत ने रमेश चंद को एसे चो पत से हटाते हुए CIE2 में भेज दिया है चर्की दादरी के चंपापुरी छेत्रों निवासी बियसे जवान सह भगवार 13 मार्च को एक महिनी के छुट्टी पर घर आया था 22 मार्च को अंबाला कैंट में ओफिस के काम से निकला था और घर नहीं लौता पुलिस ने 14 पुरेल को सभगवान की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्श की परिवार में पत्नी और बच्चों का रो रोकर बुरा हाल है बिवानी के चौधरी बंसी लाल हवाई पत्टी के ट्रेनिंग सेंटर पर प्रश्रिक्षन के दौरान बड़ा हथसा होते होके चला प्रस्टिशन के दोरान टू सीटर एरक्राफ्ट का इंजन उड़ान भरने के साथ ही धराश्वाई होकर जमीन पर गर गया गनीमत रही कि एरक्राफ्ट ने ज्यादा उंची उड़ान नहीं भरी थे साथी सरकारी डॉक्टर से मिली भगत कर गलत मेडिकल करवाने के आरोप है मामले में अब 13 जून को अगली सुनवाई होगी हरियाना नार्कोटेक्स कंट्रोल ब्योरो की टीम ने फरिदाबाद की जीवन नगर गौंची इलाके में घर में बनी दुकान पर छापा मार कर भारी मात्रा में नशीली दवाईयां बरामिक किये चापेमारी में फरिदाबाद ड्रग कंट्रोल ब्योरो की टीम भी शामिल रही बताया जा रहा है कि नशीली दवाईयां एक महिला दुआरा बेची जा रहे थे रनाल में तीन बदमाशों ने हत्यार के बल पर रुपली गाउं के केंडरा बैंक में जगैती की वारदात को अंजाम दिया करेब 3,16,900 रुपए की नगदी लेकर फराद हो गया बैंक में जगते ही दो बदमाशों ने मैनेजर और कैश्यर को गन पॉइंट पर लिया और कैश काउंटर में रखी नगदी इथाले में रखकर फराद हो गया जगैदे की पूरी वारदात बैंक के अंदर लगे CCTV कैमरों में कैद हो गई सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने मामला दर्श कर जांच शुरू कर दिया परिदाबाद में नशे के आदी युवक ने अपने बुज़ूर्ग मावाप की कैशी मार कर हत्या कर दी आरोपी पहले भी कई बार मावाप के साथ जगड़ा कर चुका था गुरूग्राम पुलिस ने भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता से चार करोड की जबरण वसूली मामले में आरोपी को गिरफतार कर जबरण वसूली करने के बड़े नेक्सिस मामले का खुलासा कर दिया पतेहबाद पुलिस टीम ने भुना शेत्र में घुप्त सूशना के आधार पर कारवाई करते हुए मोटर साइकल सवार युवक को पांस पांच ग्राम हिरोईन सहिब गरफतार किया पकड़ी गई हिरोईन की कीमत करिब 50 लाख रुपे से अधिक बताई गई है गिरफतार युवक के खिलाफ वे नडी पिया सेक्ट के तहट मामला दर्शकर फुलिस पूस्ताश कर रही है ग्रुग्राम के ने चड़तालिस से एक्सपोर्ट कमपनी के ठिकदार से साढ़े चार लाख की लूट की घटना सामने आई है चोहां बाइक सबार हत्यार बन बदमाशों ने दिन दहाडे लूट की घटना को अचान दिया तोलिपत के नाशनल हाईवे चवालीस पर तेज रफतार का कहर देखने को मिला स्कूल बस और ट्रक में टकर हो गई जिसके चलते बारा स्कूली बच्चों को चोटे आई है छे बच्चों की हालत गंभीर बनी हुई है वहीं ड्राइवर और कंडक्टर को भी चोटे आई है हाथ से की बाद ट्रक चालब को फलुस ने हिरासत में ले लिए बहादुर गड में लिविन ए रिलेशन्शिप टूटने से नाराज एक प्रेमी ने अपनी प्रेमिका पर बर्फ तोडने वाले सुए से ताबर तोड हमला कर दिया हमले में प्रेमिका गंभी रूप से घायल हो गई ब्रह्मिशक्ती संजीवनी अस्पताल में उसे धर्टी करवाई गया है भारत मौसम विग्यान विभाग के मताबिक अगले कई दिनों तक उत्तर पश्रिम और मद भारत में लूचलने की संभावना है मौसम विभाग में अलर्ट जारी कर कहा कि प्रदेश में बारा साल में तीसीरी भीशन गर्मी है तापमान चालिस से पैतालिस से दिग्री तक पहुंच सकता है वहीं IAMD का कहना है कि पंजाब, हर्याना, चंडिगड और दिल्ली के कई हिस्सों में अधिक्तम सापमान दो से तीन दिग्री सेल्शियंस की बढ़ोतरी होगी भारत में पिछले 24 गंटों में कोरोना वाइरस के 2841 नए मामले सामने आए हैं और 9 मरीजों की मौत हो गई है हर्याना में कोरोना पिछले 24 गंटों में 354 नए मामले सामने आए हैं एक्टिव केसों की संख्या 1930 हो गई बिलोग्राम में कोरोना के सबसे ज़्यादा 262 नए मामने सामने आए 463 मरीजों ने कोरोना को मात दी है परिदाबाद में कोरोना के 66 नए मामने सामने आए 69 मरीजों ने कोरोना को मात दी चीन के महान शहर में सबसे पहले सामने आए कोरोना वाइरस के घातक स्वरूप के दो साल से अधिक समय बाद चीन अभी भी कोविट संकट में बंध है, 40 करोण लोग अभी भी लॉक्टाउन में रह रहे हैं रूस यूक्रेण के बीश जंग का आज उन्यासिवा दिन है, अब रूस ने दावा किया है कि यूक्रेण की तरफ से उस पर हमला हुआ है, जसमें एक रूसी नागरिक की मौत हो गई है, 6 लोग खाय लोगे श्री लंका में विपक्ष के नेता और पूज़ प्रधान मंतरी रानल विक्रम सिंधे को देश की बिगड़ती आर्थिक स्थिती को स्थिरता दलाने के लिए 26 वे प्रधान मंतरी के रूप से शपत दिलाई गई श्री लंका में जारी संकट के बीच नई प्रधान मंत्री रानल विक्रमा सिंगे को शपत दिलाई गई लेकिन उनके खलाफ भी प्रदर्शनकारी सड़कों पर उतरा है पंजाब के मुक्यमंत्री भगवन तमान ने पंजाबी गानों में गन, कल्चर और गैंस्टर कल्चर पर सक्ती दिखाते हुए सिंगर्स को शेताम लेगी है छोटे करदाताओं के लिए टैक्स विभाग की तरफ से बड़ी रहत भरी खबर आई है, अब उनकी पुरानी फाइले नहीं खुलेंगी शुक्रवार के काम का अज के बाद बैंक तेन दिन बंद रहेंगे, इस पूरे महीने में 11 दिन तक बैंक पीछुती है सिरकारी तेल कमपनियों ने पैट्रोल डीजल के ने रेट चारी किया है, ग्लोबल मार्केट में क्रूड के दाम 110 डॉलर के करेब पहुंचे तो वही कमपनियों पर दुबारा कीनते बढ़ाने का दबाव पर सकता है ट्विटर के बिखने की डील होने के बाद से ही कमपनियों कर्मशारी अपनी नौकरी को लेकर चिंतित है, सीओ पराग अगरवाल ने कमपनियों के दो बड़े अधिकारियों को निकाल दिया है गुरुबार को मुंबई इंजियन्स और चिन्नई सुपर किंग्स आमने सामने थी, चिन्नई सुपर किंग्स पहले बलेबाजी करते हुए सिर्फ 97 रनों पर धेर होते मुंबई इंडेल्स को जीत के लिए इंठानवे रनों का अलक्ष मिला था जिसे मुंबई ने पंदरवे ओवर में पूरा कर लिया था इसके साथ ही चुन्नई सूपर किंग्स तूनामेंट से बहार हो गई चिन्नई सूपर किंग्स में एमेज जोनी ने एक चोर संभाले रखा लेकिन पूरी टीम संतानवे रनों पर ओल आउट हो गई यह आईपियल 2022 कहीनी बलके तिहास का दूसरा सबसे छोटा स्कोर था इससे पहले पांच मेई 2013 में वानखेरे स्टेडियों में मुंबई इंजिन्स के खिलाफ चिन्नई सूपर किंग्स आईपियल में उन्यासी रन बनाकर ओल आउट हो गई थे इसको लेकर आईपियल 2022 के बाद एक बड़ी घोष्णा हो सकती है डंकी के सेट से सामने आई तस्वीर शारुखान की शांदार तस्वीर आजकुमार हिरानी की दमदार फिल्म है डंकी आमिर खान, करीना कपूल स्टार लाल सिंग चड़ा का दूसरा गाना मैं की करा हुआ रिलीज दिल छू लेंगे बोड़ गुट का कंट्रोवर्सी पर बोलते हुए सुनेल श्रेटी ने कहा कि इंड़र्स्ट्री में बहुत कुछ होता है मैं भगवान नहीं है साउथ की मशूर अभिनेत्री नैंतारा अपनी शादी को लेकर काफी दिनों से सुर्खियों में हैं इन सुर्खियों पर महर लगाते हुए नैंतारा ने फिल्म निर्माता विगनेश श्रिवन के साथ साथ से रिविग दी